नमस्कार स्वागत है आप सभी का सीन बीसी आवाज पर आप देख रहे हैं खिलारी नमबो वाइन, मार्किट का हाल आपकी स्क्रीन पर रखेंगे जहां पर 100 पॉइंट की गिरावट इस समय निफ्टी दिखा रहा है निफ्टी बैंक 195 पॉइंट नीचे है लेकिन गिरते निफ्टी बैंक में एक स्टॉक आपकी स्क्रीन पर होना चाहिए और वो है देश का सबसे बड़ा बैंक, स्टेट बैंक ओफ इंडिया जहां पर आज पंक लगे हैं, 4% का इंट्रोडे मुव इस समय आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा यहां पर दरसल बड़ी खबर जो स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं कि येस बैंक में SBI हिसाब बेच सकता है, जहां आपने सही सुना येस बैंक जिसको बेल आउट स्टेट बैंक ओफ इंडिया नहीं किया था अब ब्लॉक बील के जरिये कुछ स्टेग जो येस बैंक में इस दिगज बैंक का है वो बेचते वो दिखाई देंगे, यतिन मोता ने इन फाक्ट एक्स्क्लूजिव डीटेल्स इस पुटिकिलर होने वाले सौदे की जुटा ली है और उनी के पास जाएंगे, यतिन बड़ी डिवेलप्मेंट, येस बैंक का सहारा, इन फाक्ट स्टेट बैंक ओफ इंडिया ही था और अब आपके सूत्र क्या कह रहे हैं? बिल्कुल, तो जब 2020 में, यानि चार साल पहले, लगबग लगबग SBI ने Yes Bank के अंदर Capital Infusion किया था, Scheme of Reconstruction के अंदर, तीन साल बाद वो लॉक इन खुल गया, यानि पिछले साल वो लॉक इन खुल गया, और सूतर हमके बता रहे हैं, क्योंकि SBI को अब urgency है, Capital Race करने की, तो एक ट्रांच में, आप Yes Bank के 5,000 क्रोड से 7,000 क्रोड के शेर्स ओफलोड करिये, ब्लॉक डील के जरीए, क्योंकि मार्केट में भी appetite है, और SBI को 10 रुपे पे शेर मिले है, और ये अभी जो मार्केट में मोमेंटम आया है, Yes Bank के शेर में, जो लगबग 70-75% उपर है, year-to-date य जो provisioning हुई है, employee provisioning और जो pension provisioning, उसको एक cushion मिल सकता है, दूसरी सबसे एहम बात के SBI काफी दिनों से बोड में चर्चा कर रहा है, कि Yes Bank के शेर्स को किस app टाइम पे बेचा जाए, और इसको monetize किया जाए, अगर हम बात करें SBI की, तो लगबग वो 751 करोड शेर्स, जिसकी आ SBI का बोड बहुत जल्द इस पर्टिक्लर प्रपोजल पर फैसला लेगा, SBI को हमने एक email किया है, अभी तक कोई प्रकार की टिपनी उनकी तरफ से Yes Bank के stake sale पर आई नहीं है तो Yes Bank में कुछ हिस्सा बेचा जाएगा, ध्यान रखे, इनिशिली जब State Bank of India ने capital infusion किया था, 30% लिया था, फिर कुछ हिस्सा कालाइल आडवेंच ऐसे private equity players ने लिया तो 26% की हिस्सेदारी थी, और ये लगबग 10 रुपे प्रती शेर पर इनफाक्ट लिया गया था, मुझे इस डील की contours क्या होंगी, कब तक क्यो होतावा दिखाए दे सकता है? उनके पास options हैं, जिससे हो capital raise कर सकते हैं, yes bank की बात करें, तो yesterday 75,000 क्रोड के उपर का company का market capitalization हो गया, और मज़े की बात ये है हरशदा के SBI को किसी भी प्रकार का capital gain tax इस particular sale पे नहीं बेचना, देना है, क्योंकि जो gazette notification आया था हो, जो RBI की scheme of reconstruction थी, इसके अंदर SBI को छूट दी गई थी, कि जब भी भी आप ये shares बेचें, तो किसी भी प्रकार का tax इस पे भरना नहीं होगा, तो एक pure play capital SBI के पास आ सकता है, और हमको yes bank के सूतर भी ये बता रहे थे कि काफी सारे presentations हुए हैं, तो ये देखा जाएगा board किस तरीके से इस चीज़ पे call लेता है, ओके त 20% तक की हिस्सेदारी, उसमें से कुछ हिस्सा बेचा जाएगा और eventually वो बाकी देखेंगे कि कब वो stake sale होगा या नहीं, in fact एक बड़ी breaking news, CNBC आवास की exclusive news है ये, अजीत का भी हमाई साथ जुड़ गए है, अजीत इस scheme of things of course सूतर बेस्ट है, हमारे sources हमें कह रहे हैं कि capital infusion ज वापिस लेने की बारी आ गई है, हम सब जानते हैं, SBI में भी कुछ अतिरिक पैसो की जरूरत होगी, अब वो पैसा raise करने के लिए dilution ना करें, जहां पर investment अच्छा profit दे रहा है, वहाँ पर शायद कुछ हिस्सा बेचा जा सकता है, आप की analysis क्या है, if it all ये आगे होता है अब थर्ड कोर्टर ऑफ फाइफ़टिफोर के रिजल्ट के बाद हमें इतना पता चला कि उनका capital education ratio, जो सी tier 1 है, वो 10.6% है, और risk weight बढ़ने के वज़े से बहुत सारे RBI ने risk weight बढ़ाया अंसेक्योड लोन और NBFC लोन पे, जिससे capital dilution थोड़ा capital education ratio में थोड़ा और गिरावट देखने को मिला So, अब इन सारी चीज़ों पे अब threshold के जस्ट उपर है, तो इस control में management ने clearly काया है कि उनको एक quarter और recent quarters में आने वाले समय में उनको capital raise करना है So, capital raise बहुत सारे QIP से हो सकता है, अब इतुदी capitalization तो हो नहीं सकता, पर अब सबसे बड़ी बात यह है कि 26% of stake जो उनके पास है So, अब इन सारी कीज़ों पे देखते हुए, 26% जो उनका stake है, इस bank पे उसको offload करना, उसको offload करके capital raise करना सबसे easiest options है State Bank of India पे और इससे capital dilution भी नहीं होने वाला और उनके आपास अच्छा कासा fund आ सकता है So, यह सबसे बहतरीन option है और street पे काफी दिनों से इसकी चर्चा भी चल रही है कि yes bank की सबसे अच्छा option होगा है State Bank of India के लिए capital raise करने के लिए और उनको यह भी capital की जरूरत पड़ेगी क्योंकि capital education और tier 1 जो है वो threshold है तो clearly capital की जरूरत अब State Bank को है तो जहां पर इन्होंने पैसा लगाया था वहाँ से कुछ stake वापिस लेंगे और अच्छे खासे दरसल price point पर exit लेते हुए दिखाए देंगे जितना भी लेंगे इस समय वो पूरी yes bank की जो stake है 26% की वो किते पर valued है अजीत और ये जो पांच 7000 करोड की बात यहां पर यतिन भी कर रहे थे ये पूरे के पूरे they will be free for SBI to use completely see yes वो पथीस हजार अगर आप देखा जाए 26% of 17,000 करोड वो एराउंड 20-22,000 करोड रुपे का उनके पास टॉटल वेलुएशन होगा यह स्टेट बेंक के पास सो यह स्टेट बेंक को एराउंड 6-7,000 करोड रेस करना है सो उनको 26% मतलब उनके 26% का one third at least पहले चोटे-चोटे चोटे टैंसे में बेचने पड़ेंगे और वो उतना capital raise काफी होगा State Bank of India के लिए next balance sheet growth for next 2-3 साल के लिए मेरा फिर अब आपसे आखरी सवाल यही है कि State Bank of India जिसमें आज पांक लगे हैं in fact in today में हमने देखा है 4-5% तक का move भी देखने को मिला 700 पर भी क्या आपकी राय है खरिदारी करने की Yes, obviously State Bank of India evaluation के perspective से अगर इस quarter के result के बाद देखा जाए वो करी 1.5 और 1.6 price to book पे trade कर रहा है और मैं अगर देखू सारे ACU banks में State Bank of India थोड़े से minute हमें result में थोड़ा मतलब क्या disappointment देखने को मिला है कहीं चार्ज चीज़ों पर भाई के भाई मतलब खरिदने के लिए valuations काफी अच्छ है अभी State Bank of India valuations काफी अच्छ है State Bank of India एक buy site का trade रहेगा और ये deal in fact बाजार को पसंद आएगी जब भी होती है और धान रखें कि इस exclusive सूतरों के हवाले से update आ रहा है कि 5-7000 करोड के शेर दरसल SBI बेचतावा दिखाई देगा Yes Bank में SBI को खुद capital raise करने की ज़रूरत है तो वो equity dilution के बजाए जहां पर इन्होंने investment किया था Yes Bank में वहां पर और वो कुछ stake offload करते हुए दिखाई देंगे तो ये in fact वो stock का reaction 700 के आसपास trade देखने को मिला है लेकिन इस बीच आप अगर Nifty Bank का हाल देखें Nifty Bank तेजी से तूट रहा है Market भी उपरी level से काफी फिसल चुका है 200 point के नुकसान पर इस समय trade बनता हुआ Nifty में और Nifty Bank साड़े 400 अंकों की गिरावट दिखा रहा है देखते ही देखते हाँ पर हम देख रहे है pressure the Russell mount हुआ है ध्यान रखे HDFC Bank का एक बड़ा योगदान है Market को नीचे खीचने में वो counter कल भी underperform कर रहा था आज भी आप गौर करिएगा 1.5% नीचे तो HDFC Bank से दबाव बना ही है लेकिन इसके अलावा Kotak में उपरी लवल से 1% wipe out हो चुके है Axis में करीब पॉने आदे पसंट से जादा की गिरावट आ गई है Indecent, ICICI Bank ये दूसरे pockets हैं जहां पर रूपरी रूपरी लवल्स पर कुछ-कुछ मुनाफव असूली का दबाव बन रहा है तो ये in fact बाजार की स्थिती आपके सामने है ये देखें निफ्टी Bank के contributors सारे नीजी Bank एक तरफ जहां पर दबाव बन रहा है लेकिन SBI का अच्छा खासा योगदान अगर आज SBI में 4-5% की तेजी नहीं होती तो शायद हम निफ्टी Bank में और भी गहरे cracks देखते 500 पॉइंट नीचे और clearly ये दिगज बैंक है ICICI HDFC जो सबसे जादा मार डाल रहे है इस समय निफ्टी उपरी लवल से करीब 200 पॉइंट से जादा correct कर चुका है अचानक ऐसा क्या हुआ कि इता गहरी मार पड़ी है वो आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे लेकिन मैं जानकार भी इस समय तैयार हो गए हैं आज के trades के लिए गुड मॉर्निंग जेंटलमें अचानक वो sell-off एक तरफ वो SBI में तेजी लेकिन बाकी बारी बैंक्स में भारी नुकसान देखने को मिल रहा है अमित क्या अप्रोच होगी ये 21,700 के आसपास निफ्टी में क्या किया जाए जी माम काफी मार्केट्स पर प्रेशर है सबसे क्रूशल लेवल है जिन्हों ने सुबरे शॉट किया डेफिनिटली ये मिकिंग मनी फ्रेश शॉट इस लेवल पर नहीं सला करूँगा लिकिन अगर क्लोजिंग बेसेज में 673 तो फिर लगता है देन अनदर 200 पॉइंट से हम यही कह रहे थे कि प्रॉब्लम एरिया फॉदर मार्केट इस बैंक निफ्टी बैंक निफ्टी ने वन सगें अपना 100 अमा ब्रेक कर दिया है तो वहां इसे सारी वीकनेस आ रही है निफ्टी को कभी रिलाइंस मिल जाता है कभी आईटी मिल जाता है कोई ना कोई सेक्टर हैंड्स अप करता है बट प्रॉब्लम में रही है इस बैंक निफ्टी विच इस बैंक में लगया हाथ करीब 22 करोड शेरों के सौदे हो चुके हैं नेली 730 करोड की वालियो की यह ड इस समय 2970 के आसपास ट्रेट करतावा दिखाई दे रहा है यह बैंक में करीब 23 करोड शेरों का बड़ा सौदा होतावा दिखाई दिया है किसने बेचा है कौन ले रहा है उसकी डीटेल्स आगे आएंगी लेकिन यह स्टॉक जिसके हम चर्चा कर रहे थे स्टेट बैंक के क पांटेक्स्ट में रेडार पर रहना चाहिए तो चले आपके ट्रेट में अब लेना शुरू करती हूं पंकर रांदर का दिखाईएगा पॉर्टफोलियो इन्होंने दरसल कल यूखो बैंक में खूब कमाई की है करीब 9% के रिटर्न वहां बने इनफाक्ट अमित का हिंड प्रूल की सलहा है कि कोई भी निवेशन इंडना लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलहा लें